नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है NOLEDGE PARK यूट्यूब चैनल में। आज हम ध्वनि के बहुविकल्पी प्रश्न देखेंगे साउंड के। कल हमने इसका थ्योरी पार्ट किया था, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है, तो वो होती है अनुदैर्ध्य। क्या होती है? अनुदैर्ध्य, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा, तो जो अल्ट्रासोनिक साउंड होते हैं वो मनुष्य द्वारा नहीं सुनी जा सकती हैं। अगला प्रश्न है, शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ या डॉल्फिन किस घटना का प्रयोग करते हैं, परिघटना का प्रयोग करते हैं? तो वो करते हैं प्रतिध्वनि का निर्धारण, इको। इको जनरेट करके चमगादड़ और डॉल्फिन अपना शिकार करते हैं और बाधाओं से दूर रहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता है, क्यों? क्योंकि जो चंद्रमा पर है एटमॉस्फेयर नहीं है, वायुमंडल की अनुपस्थिति है, इसलिए हमें दूर विस्फोट सुनाई नहीं देगा। ठीक है, क्योंकि हमने बताया था कि साउंड को ट्रेवल होने के लिए किसी न किसी मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। सबसे ज़्यादा साउंड ट्रेवल करता है सॉलिड में, देन लिक्विड में, देन गैस में। अगला प्रश्न देखते हैं, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकती है क्योंकि? ऑप्शन नंबर सी, वे प्रतिध्वनि उत्पन्न कर, पैदा करती हैं जिससे उनका नियंत्रण बना रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न द्रव्यों में ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है, किसमें कर सकती है वो? स्टील में सबसे तेज साउंड ट्रेवल कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस माध्यम से ध्वनि सबसे तेज चलती है? तो अभी बताया, यहाँ पे लिखा है ठोस, तो वो हो जाएगा ठोस। ठीक है दोस्तों, ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की इनकी संभावना है, क्योंकि ये सबसे सेलेक्टेड टॉपिक से लिए गए हैं और सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो वो ऑप्शन नंबर जो सी है, आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग कम हो जाता है, ये कथन सही नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु में ध्वनि का वेग, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। वायु में ध्वनि का जो वेग होता है वो तापमान के घटने से घटता है। मतलब ठंडियों में हमें अपना साउंड दूर तक ट्रेवल नहीं कर सकता, बट गर्मियों में हमें अपनी आवाज़ बहुत दूर तक सुनाई देती है। पराध्वनिक विमान उड़ते हैं, जो सुपरसोनिक सुपरसोनिक जो जेट होते हैं वो ध्वनि की चाल से अधिक वेग होता है उनका। आपने एक नाम सुना होगा सोनिक बूम। सोनिक, तो सोनिक बूम कहाँ से जनरेट होता है? सुपरसोनिक विमान से। अगला प्रश्न देखते हैं, मैक अंकों का प्रयोग वेग के संबंध में किया जाता है, तो ये किया जाता है वायुयान के संबंध में। अगला प्रश्न देखते हैं, ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है, तो वो मापा जाता है डेसिमल, सॉरी डेसिबल। किसमें मापा जाता है? डेसिबल, डेसिबल में मापा जाता है। याद रखिएगा, डेसिमल नहीं डेसिबल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेडियो का समस्वर्ण स्टेशन उदाहरण है, तो वो उदाहरण है ऑप्शन नंबर बी अनुनाद का, रेजोनेंस का एग्जाम्पल है। जब हम बांसुरी में यहाँ से फूंक लगाते हैं तो साउंड में क्या होता है, रेजोनेंस जनरेट हो जाता है, इसलिए इसकी इंटेंसिटी क्या होती है, लास्ट एंड पॉइंट पे ज़्यादा तेज हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को कहते हैं, तो वो कहते हैं डॉपलर इफेक्ट। क्या कहते हैं? Doppler effect. अगला प्रश्न देखते हैं, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति बढ़ जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो वो होता है डॉपलर इफेक्ट के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक प्रकार की तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में यूज करते हैं? तो यूज करते हैं आवर्तक इंफ्रारेड तरंगों का यूज हम करते हैं। अभी आपने सुना होगा पेंटागन ने एक उड़न तस्तरी का वीडियो जारी किया है, वो किससे लिया गया है वो तस्वीर? इंफ्रारेड से।
अगला प्रश्न देखते हैं, किसी संगीत यंत्र की ध्वनि तीव्रता मापी जाती है तो वो मापी जाती है डेसिबल में। किसमें? डेसिबल में। अगला प्रश्न देखते हैं, वायु के तापमान में परिवर्तन से ध्वनि का निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्रभावित होता है? तो वो होता है आवृत्ति। फ्रिक्वेंसी जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डॉपलर प्रभाव संबंधित है। तो अभी बताया था डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है, वो है ऑप्शन नंबर ए ध्वनि से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, साधारण बातचीत में ध्वनि की तीव्रता होती है, तो वो होती है ऑप्शन नंबर ए तीस से चालीस डेसिबल के बीच। दोस्तों ये रेलवे के एनटीपीसी पेपर में, रेलवे के जेई पेपर में और रेलवे के ही ग्रुप डी में पूछा जा चुका है। तीनों फॉर्मेट में ये पूछा जा चुका है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि का तात्व किस पर निर्भर करता है? तो वो निर्भर करता है ऑप्शन नंबर सी तीव्रता पर। किस पे? तीव्रता, सॉरी ऑप्शन नंबर ए है हमारा आवृत्ति पे है। किस पे? फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करता है। किस पे? फ्रिक्वेंसी पे। अगला प्रश्न देखते हैं, ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती हैं, तो वो निर्वात में नहीं चल सकती हैं। जहाँ पर कोई मीडियम नहीं है वहाँ पर ध्वनि तरंगें ट्रेवल नहीं कर सकती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अंतरिक्ष में हम आपस में बातचीत नहीं कर सकते हैं। निम्न में से किसके द्वारा ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है? ध्वनि प्रदूषण होता है तो वो होता है हवाई जहाज जब उड़ान भरता है तो उससे बहुत ज़्यादा नॉइस पॉल्यूशन क्रिएट होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सोनार अधिकांश प्रयोग में लाया जाता है। तो कल आपको सोनार के बारे में बताया था। सोनार में हम कौन सा वेव यूज करते हैं? अल्ट्रासोनिक वेव का यूज करते हैं और ये नौ संचालकों द्वारा प्रयोग किया जाता है। सोनार से हम समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाते हैं और दुश्मनों के सबमरीन की स्थिति जानने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर का जो क्वेश्चन है, स्त्रियों की आवाज़ पुरुषों की अपेक्षा पतली होती है क्योंकि स्त्रियों की आवाज़ क्या होती है? जो ऑप्शन नंबर ए है, स्त्रियों की आवाज़ की आवृत्ति अधिक होती है, मतलब फ्रिक्वेंसी जो है वो औरतों की ज़्यादा होती है इन कंपेयर टू मेन, ठीक है। तो उनकी फ्रिक्वेंसी हाई होती है, इसलिए उनकी आवाज़ जो होती है हमें पतली सुनाई देती है।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों? ये 25 क्वेश्चन का जो सीरीज़ था और इसके बाद जो टॉपिक है उसको हम डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.